अगर आप भी CapeCut Video Editor को डाउनलोड करना चाहते हैं, परन्तु आप उसे डाउनलोड नहीं कर पा रहे हैं, तो आज की इस वीडियो में मैं आपको यही बताऊंगा कि किस प्रकार से आप CapeCut Video Editor को डाउनलोड करके यूज कर सकते हैं, तो इसके लिए सबसे पहले गाइस अपना Chrome App open कर लेना है, Chrome browser जो होता है उसे open कर लेना है, सर्च बार में यहाँ पर आपको type करना है CapeCut APK, यह आपको डाल देना है, डालने के बाद में आपको simply से यह जो first वाली site है, uptodown.com वाली इस पर click कर देना है, इस पर click करने के बाद में आपको simply से इस प्रकार से interface open हो जाएग अब आपको यहाँ पर latest version वाले option पर click कर देना है, इस पर click करने के बाद में आपको यहाँ पर download वाला button show हो जाएगा, आपको simply इस पर tape कर देना है, टेप करने के बाद में आपका जो downloading है, वो start हो जाएगा, यह आप यहाँ पर देख सकते हैं, हमारा downloading यहाँ पर start हो चुका ह है download होने के बाद में आपको simply से इसे install कर लेना है मेरे इसमें पहले से ही downloaded है तो मैं इसे यहाँ पर download नहीं कर रहा हूं आपको simply से इस प्रकार से इसे download करके install कर लेना है